नमस्कार दोस्तों, आज हम अपनी इस वीडियो में एग्जाम एनालिसिस करेंगे RRB NTPC 2020 एग्जाम का। तो 16 फरवरी 2021 को जो सेकंड शिफ्ट रही है उसमें जो भी क्वेश्चन पूछे गए हैं आज हम उनको इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। ये सभी 100% रियल क्वेश्चंस होंगे जो कि आज की शिफ्ट में पूछे गए हैं। एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं होगा जो कि आपके एग्जाम से रिलेटेड ना हो। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें और साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो, देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। तो पहला क्वेश्चन पूछा गया है, which of the following country was not present during the formation of UNO. तो यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन जो है उसका जो फॉर्मेशन हुआ था अक्टूबर 1945 में, उस टाइम में कौन सी कंट्री थी जो कि प्रेजेंट नहीं थी। अब आपकी जो पहली शिफ्ट रही थी उसमें क्वेश्चन पूछा गया था आज की शिफ्ट में कि यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन जो है उसके इंडिया जो था वो मेंबर कब बना था। तो 1945 में ही मेंबर बना था, हिंदुस्तान फाउंडिंग मेंबर था यूएनओ का, तो वो आपका करेक्ट आंसर था। अब दूसरी शिफ्ट में भी यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड ही क्वेश्चन पूछ लिया गया, तो इसका हमारा आंसर हो जाएगा क्यूबा। क्यूबा जो है ये फाउंडिंग मेंबर नहीं था यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन का और ये प्रेजेंट नहीं था फॉर्मेशन टाइम पे यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन के। अमेरिका प्रेजेंट था, फ्रांस प्रेजेंट था, जर्मनी प्रेजेंट था और काफी सारी कंट्रीज थी जो कि प्रेजेंट थी यूनाइटेड नेशन के फॉर्मेशन के टाइम पे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Who is the coach of Indian men's hockey team. तो इंडियन मेंस हॉकी टीम जो है उसके कोच कौन है, ये जो बात करी जा रही है ये अभी करंट टाइम की बात करी जा रही है। तो अभी करंट टाइम में कोच कौन है इंडियन मेंस हॉकी टीम के, तो हमारा आंसर हो जाएगा ग्राहम रीड। ग्राहम रीड जो है ये भी करंट टाइम में कोच रहेंगे इंडिया की मेंस हॉकी टीम के। Which of the following product is not related to Microsoft. तो काफी इजी क्वेश्चन पूछा गया आज की शिफ्ट में आपसे ये क्वेश्चन कि माइक्रोसॉफ्ट का कौन सा प्रोडक्ट है इनमें से नहीं। तो आप देख ही सकते हैं कि एमएस जो होता है उसकी फुल फॉर्म ही होती है माइक्रोसॉफ्ट। तो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस जो होगा ये हो जाएगा रिलेटेड माइक्रोसॉफ्ट से, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड भी माइक्रोसॉफ्ट का हो गया और माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल भी हो गया माइक्रोसॉफ्ट का। तो हमारा जो चौथा ऑप्शन था एक्रोबैट रीडर, एक्रोबैट रीडर जो होता है ये रिलेटेड नहीं होता है माइक्रोसॉफ्ट से, तो ये आपका करेक्ट आंसर था। E NAM portal is related to, तो ई नेम पोर्टल जो है ये किस चीज से रिलेटेड होता है, ये क्वेश्चन पूछा गया था आज की शिफ्ट में, तो हमारा आंसर हो जाएगा एग्रीकल्चर। तो एग्रीकल्चर जो होती है, कृषि जो होता है उससे रिलेटेड होता है ई नेम पोर्टल, जो कि एक पोर्टल रहेगा जो कि लॉन्च करा गया था प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा।
What is the full form of VVPAT? तो फुल फॉर्म्स के ऊपर लगातार क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। जो पहले की आज की सुबह की शिफ्ट रही है उसमें भी दो क्वेश्चन पूछे गए थे फुल फॉर्म्स के ऊपर, और आज की जो सेकंड शिफ्ट रही है उसमें भी दो क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो वीवीपैट जो होता है इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? तो हमारा आंसर हो जाएगा voter verified paper audit trail. Voter verified paper audit trail जो होती है ये फुल फॉर्म होती है वीवीपैट की। तो ये क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Which association was established by Bhagat Singh, Chandrashekhar Azad, Sachindra Nath और सुखदेव थापर? तो इन चारों के द्वारा कौन सी एसोसिएशन थी जो कि स्टैब्लिश करी गई थी? तो इस टाइप के जो क्वेश्चन रहते हैं ये काफ़ी पूछे जा रहे हैं एग्जाम्स में। जो ईयर बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं कि ये कौन से साल में फॉर्म हुआ था, इस टाइप के क्वेश्चन भी काफ़ी देखने को मिल रहे हैं। तो इन चारों के द्वारा कौन सी एसोसिएशन स्टैब्लिश करी गई थी? तो हमारा आंसर था इसका Hindustan Socialist Republican Association. Hindustan Socialist Republican Association जो है ये स्टैब्लिश करी गई थी, फाउंड करी गई थी भगत सिंह, चंद्रशेखर आजाद, सत्येंद्र नाथ और सुखदेव थापड़ के द्वारा। यह आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Human eye captures which colour the most. तो हमारी जो ह्यूमन आई होती है वो कौन सा कलर होता है जिसको वो सबसे पहले कैप्चर करती है? तो हमारा आंसर हो जाएगा ग्रीन कलर। ग्रीन कलर जो होता है इसकी जो वेवलेंथ होती है वो होती है ट्रिपल फाइव के करीब। तो उसको जो होता है, जो हमारी आंख होती है, जो हमारी आई होती है, उस वेवलेंथ की वजह से जो ग्रीन कलर होता है इसको सबसे पहले कैप्चर करती है हमारी आंख। तो ये था हमारा करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Which organisation was established by Subhash Chandra Bose? तो सुभाष चंद्र बोस जो है इनके द्वारा जो ऑर्गेनाइजेशन थी, एक पार्टी कह सकते हैं हम कि पार्टी कौन सी स्टैब्लिश करी गई थी। तो बेसिक क्वेश्चन रहता है और काफी इंपॉर्टेंट भी रहता है। आप सबको पता ही होगा कि इंडियन फॉरवर्ड ब्लॉक जो है ये एक पार्टी थी जो कि फॉर्म करी गई थी सुभाष चंद्र बोस के द्वारा। सुभाष चंद्र बोस जो थे इन्होंने जो इंडियन नेशनल कांग्रेस है उसको छोड़ दिया था। उसके बाद इन्होंने अपनी पार्टी बनाई थी जिसका नाम था फॉरवर्ड ब्लॉक। तो आपको ऑप्शन में मिला था ऑल इंडिया फॉरवर्ड ब्लॉक, जो कि आपका करेक्ट आंसर था। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Who was the first European president of INC? तो इंडियन नेशनल कांग्रेस जो है उसके पहले यूरोपियन प्रेसिडेंट कौन थे? तो हमारा आंसर हो जाएगा जॉर्ज यूले। जॉर्ज यूले जो थे ये एक ब्रिटिशर थे, पर इनका जो ओरिजिन था वो था यूरोप से। तो ये पहले यूरोपियन प्रेसिडेंट थे इंडियन नेशनल कांग्रेस के। कौन से प्रेसिडेंट थे ये? तो ये चौथे प्रेसिडेंट थे जो कि इंडियन नेशनल कांग्रेस के चुने गए थे। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
What is admin in admin at the rate G O V dot nic dot in. तो ये जो हमें एड्रेस दिया गया है इसमें जो एडमिन है ये क्या होता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा यूजर आईडी। तो यूजर आईडी जो होती है वो एट द रेट से पहले दी जाती है। अगर आप किसी भी लिंक की बात करेंगे तो उसमें जो एट द रेट से पहले आपको दिया गया है ये रहता है यूजर आईडी। जैसे कि आपकी जीमेल आईडी भी होगी तो एट द रेट से पहले जो होता है वो आपका यूजर आईडी होता है। तो ये आपका करेक्ट आंसर था यूजर आईडी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following is the ore of aluminium. तो एल्यूमिनियम का ओर दिया गया था आपको ऑप्शन में, तो आपसे ये पूछा गया कि इन चार ऑप्शन में से एक जो है वो एल्यूमिनियम का ओर है, तो वो कौन सा रहेगा? तो बॉक्साइड आपका ऑप्शन में था, बॉक्साइड ही जो होता है ये ओर होता है एल्यूमिनियम का। Which state was the first to implement the biofuel in India. तो बायोफ्यूल जो होता है उसका जो यूज है उसको इंप्लीमेंट करने के लिए कि हम यूज कर सकते हैं बायोफ्यूल्स का, ये कौन सी स्टेट है जिन्होंने सबसे पहले इस चीज को लाया था, यूज के लिए कहा था? और ये बात जो रहेगी आपको ध्यान रखना है, 2018 में राजस्थान जो गवर्नमेंट रहेगी, राजस्थान जो स्टेट रहेगी, इनके द्वारा बायोफ्यूल जो है ये इंट्रोड्यूस करा गया था, यूज के यूज में लाया गया था हिंदुस्तान में। तो, तो राजस्थान जो है ये पहली स्टेट रहेगी बायोफ्यूल इंप्लीमेंट करने वाली है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ब्रेटन वुड्स इंस्टीट्यूशन। तो ब्रेटन वुड्स इंस्टीट्यूशन जो है इससे रिलेटेड आपसे एक क्वेश्चन पूछा गया था कि इसका सदस्य जो है वो कौन है। आपको चार ऑर्गेनाइजेशन दी गई थी तो हमको ऑप्शन जो है वो नहीं मिल पाए हैं। अगर आपको याद हो ऑप्शन तो आप हमको कमेंट करके बता सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Right to property was removed from fundamental rights by which constitution amendment act. तो आप सबको पता ही है कि फंडामेंटल राइट्स जो होते हैं हमारे, उसमें से जो राइट टू प्रॉपर्टी थी इसको हटा दिया गया था, रिमूव कर दिया गया था। अब जो राइट टू प्रॉपर्टी है इसको फंडामेंटल राइट्स से जो रिमूव करा गया था वो कौन से कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू करा गया था? तो हमारा हो जाएगा फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट। तो हमारा फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट जो था उसके थ्रू हमने जो राइट टू प्रॉपर्टी होती है उसको हटा दिया था फंडामेंटल राइट से। अब जितने भी कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट करे जाते हैं वो सभी अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू करे जाते हैं। तो जितने भी अमेंडमेंट एक्ट्स जो इंपॉर्टेंट रहेंगे आपके एग्जाम्स के लिए, आप उसको जरूर एक बार डिटेल में स्टडी करें, एग्जाम्स में काफी बार पूछ लिए जाते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, What is the location of Kailash mountain. तो कैलाश पर्वत जो है, जो कि लॉर्ड शिवा से रिलेटेड होता है, काफी फेमस रहता है, और जो ये कैलाश पर्वत होता है इसकी मान्यता जो रहती है वो काफी ज्यादा रहती है। तो ये कहाँ पे लोकेटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा तिब्बत। तो तिब्बत जो रीजन रहेगा वहां पे लोकेटेड है, वहां पे रहेगा कैलाश टेम्पल, या फिर जिसको कि माउंट कैलाश के नाम से भी जाना जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Winter Olympic 2022 will be host by, तो विंटर ओलंपिक जो होने वाले हैं 2022 में वो कौन सी कंट्री है या, या फिर कौन सी सिटी रहेगी जो कि होस्ट करेगी? तो हमारा आंसर हो जाएगा बीजिंग चाइना। तो बीजिंग जो कि कैपिटल है चाइना की, वहां पे होने जा रहे हैं विंटर ओलंपिक 2022 के। अब जितने भी अपकमिंग टूर्नामेंट्स होते हैं सबसे इंपॉर्टेंट रहते हैं, एग्जाम्स में लगातार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सेपरेट वीडियो आपको उसकी हमारे चैनल पे मिल जाएगी, या फिर आप ऊपर आई बटन पे क्लिक करके ALL STATIC GK TOPICS के नाम से जो प्लेलिस्ट है उसमें जाके आप उसको देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Which of the following tax is related to state tax. तो कौन सा टैक्स होता है जो कि स्टेट टैक्स से रिलेटेड होता है? तो उसमें आपको ऑप्शन था S G S T. S G S T की फुल फॉर्म ही होती है state goods and services tax, जो कि रिलेटेड होता है स्टेट से। Which dance is related to Mughal period. अब कौन सा डांस होता है जो कि मुगल पीरियड से रिलेटेड होता है? तो आपको तीन ऑप्शन दिए गए थे, उसमें आपका करेक्ट आंसर कौन सा था? तो हमारा आंसर हो जाएगा कथक। तो कथक जो कि फोक डांस है उत्तर प्रदेश स्टेट का, ये जो है ये डांस रिलेटेड है मुगल पीरियड से। What is the scientific name of mango? Repeated question है, पहले एग्जाम्स में पूछा गया था और अब ये दोबारा पूछा गया कि अभी जो पीछे की शिफ्ट रही थी उसमें पूछा गया था। तो साइंटिफिक नेम जो होता है मैंगो का वो क्या होता है? तो मैंगीफेरा इंडिका जो होता है ये साइंटिफिक नेम होता है मैंगो का, जो थर्ड फेज की शिफ्ट हुई थी उसमें पूछा गया था ये क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Which of the following inland waterway goes from Telangana to Tamil Nadu? तो कौन सा वाटरवे है जो कि तेलंगाना से तमिलनाडु को ज्वाइन करता है या फिर तेलंगाना से तमिलनाडु में जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा national waterway 4। National waterway 4 जो है ये एक इनलैंड वाटरवे है जो कि तेलंगाना से तमिलनाडु तक जाता है। Study of genes is known as, तो स्टडी ऑफ जीन जो होता है उसको क्या कहा जाता है? तो बेसिक क्वेश्चन है, जीन से जेनेटिक भी हो जाएगा, तो जेनेटिक्स जो होता है ये होता है study of gene. Sabarimala temple is located in which state of India? तो हम आपको काफी टाइम से बताते आ रहे हैं कि टेम्पल्स काफी इंपॉर्टेंट रहते हैं, कौन सी स्टेट से रिलेटेड है आप ध्यान रखें। सेपरेट वीडियो ऑलरेडी अपलोड हो चुकी है चैनल पे, तो काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहते हैं टेम्पल से भी। तो सबरीमाला टेम्पल जो है कौन सी स्टेट में रहेगा? तो हमारा आंसर हो जाएगा केरला। अब केरला जो स्टेट है इंडिया की, वहां का एक इंपॉर्टेंट टेम्पल रहता है सबरीमाला टेम्पल। तो दोस्तों ये आपको ध्यान रखना है और जितनी भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हो सकते हैं उनकी वीडियो आपको हमारे चैनल पे ऑलरेडी प्रोवाइड कराई जा चुकी हैं। ऊपर आई बटन पे क्लिक करके आप सारी जो भी हमारे द्वारा स्पेशल प्लेलिस्ट तैयार करी गई हैं आपके RRB NTPC exam के लिए, या फिर अगर आप ग्रुप डी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उनका मेन फोकस ग्रुप डी पे भी रहेगा और NTPC पे भी रहेगा, दोनों एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगी। तो आप उन सभी प्लेलिस्ट को जरूर देखें, उनसे आपको काफ़ी मदद मिलेगी और साथ ही उनका लिंक जो रहेगा वो हम आपको डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड करा देंगे। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें। धन्यवाद दोस्तों।